हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? सो, आज अ, हम एक क्विकली बात करते हैं इंडिया के एडटेक सिस्टम में जो ऑनलाइन कोर्सेज बेचते हैं। और अभी आप एक रीसेंट कंट्रोवर्सी देख रहे होंगे कि भाई अ, दो बड़े दिग्गज भिड़ गए, एक दूसरे को बोल रहे हैं कि तुम तो स्कैमस्टर हो, हैशटैग्स ट्रेंडिंग हो रहे हैं, stop Vivek Bindra. Now am I here to actually make a judgment on who is right, who is wrong? No. Am I here to garner more views? Of course yes, because इस टॉपिक पे बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है तो बहुत अच्छे व्यूज आते हैं, because लोगों को एक्चुअली समझना है कि कौन सही है। मैं इसमें क्या वैल्यू ऐड कर सकता हूँ apart from what is known on social media, because Peri Maheshwari ji हैं, उन्होंने भी काफ़ी सारा खुलासा किया है on his Twitter handle, and he someone who had even taken IIPM to court, Indian Institute of Planning Management था अरिंदम, बड़ा एकदम फ्लैम्बॉइंट बंदा था, you know pony tell रखता था, एंड काफ़ी लोगों को उन्होंने एमबीए करवाया है। And then finally the court ruled that इनको एमबीए कराने का कोई अधिकार नहीं है, this whole thing is null and void. That's the kind of guts that person has. उन्होंने काफ़ी सारा चीज़ लिखा है कि कितना रेवेन्यू का साइज है फॉर Vivek Bindra's बड़ा company, and what is the genesis of doctor Vivek Bindra, कौन सी यूनिवर्सिटी से उन्होंने क्या पढ़ा है, तो आप उसको जाके देखिएगा, because I don't want to really repeat something which is already been so well told. मैं इसमें आपके साथ अपना एक्सपीरियंस ही शेयर करूंगा कि इंडिया में जब तक आप कोई बड़ा चमत्कार नहीं बेचते तब तक आप बड़ा बिजनेस भी नहीं बना सकते। ये यहाँ का एक बहुत बड़ा विडम्बना है कि लोग सपने खरीदते हैं, बड़े सपने बेचो, बड़ा चमत्कार बेचो, लोग लाइन लगा के पैसे दे देते हैं। सो इन केस में इन्होंने यही किया है। So they have sold courses like fifty thousand rupees, one lakh rupees के लेवल पे कि मैं आपको एंटरप्रेन्योर बना दूंगा, दस दिन में एमबीए करवा दूंगा। अब जैसे मेरे को एक साल लग गए, मेरे को अभी भी नहीं लगता कि मैं ढंग से एमबीए किया हूँ। कई लोग दो साल बताते हैं, कई लोग डबल एमबीए करते हैं कि इंडिया में आईआईएम अहमदाबाद से कर लिया, फिर मैं भी एक दिन से मिला था, फिर शिकागो बूथ से जाके फिर एक और एमबीए किया, फिर उनको लगता है कि हाँ मैंने कुछ पढ़ाई किया है। So to each his own. हो सकता है दस घंटे में भी कोई एमबीए करा दे in the future. Question mark ethics का यही आ जाता है कि क्या इस बड़े-बड़े सपनों को जब आप बेचते हो और आपका टर्नओवर जब बन जाता है दो सौ करोड़, तो आप तो समाज की निगाह में ऐसे भी विलन बन जाते हो, because हमारे समाज में सक्सेसफुल पीपल हमेशा विलन ही रहेंगे।
तो let's not discuss whether वो क्वांटम सही है कि गलत, बट यहाँ पे गलत ये है वो प्रॉमिस बेचना कि मैं आपको पचास हज़ार रुपये में एक कोर्स बेच रहा हूँ, कोर्स में मैं क्या सिखा रहा हूँ कोई घंटा फर्क नहीं पड़ा किसी को। मैं आपको एंटरप्रेन्योरशिप के नाम पे बोलता हूँ आप मेरे कोर्सेज बेचना चालू कर दो, एंड दो तीन जब किसी और को मेरा कोर्सेज बेचोगे तो आपको उसमें जो प्रॉफिट मिलेगा उससे आपका initial fifty thousand rupees recover हो गया, एंड इसके बाद अब आप जो भी कोर्सेज बेचोगे तो वो आपका प्रॉफिट है। That is not the way education should be run. और यहाँ पे डिस्कनेक्ट है जिसके वजह से काफ़ी लोगों को डिस्कनेक्ट कंटेंट हुआ है कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, सच अ फेमस पर्सनालिटी जिनके करोड़ों यूट्यूब पे फॉलोअर्स हैं, सोशल मीडिया पे फॉलोअर्स हैं। ये पता है जब अ, फटता है बबल तो सब कुछ फटता है। तो he had claimed in some point of time कि एक स्टैम्प है, वो स्टैम्प गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनकी अप्रिसिएशन में लॉन्च की है। While the fact of the matter is कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्टल जो है उन्होंने एक स्कीम ही लाया हुआ है कि किसी का इच्छा हो आप पैसे देके अपने नाम पे स्टैम्प बनवा सकते हो। डोमेस्टिक वायलेंस का केस भी आ जाता है। जब बबल फटता है तो सब कुछ एक साथ फटता है। मेरे केस में जब मैं Financial Modeling बेचता हूँ अपना कोर्स, because मेरा भी एक ऑब्जेक्टिव है कि अगर मेरा एक ट्रैक्शन है सोशल मीडिया में, people know me, then that should also translate into money. मेरे का बहुत बार मेरे को भी टेम्पटेशन आता है, लोग पूछते हैं सर आपके Financial Modeling को करने से क्या मुझे इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का जॉब मिल जाएगा? I can say yes of course, मैं आपको एक प्रीमियम सर्टिफिकेशन दूंगा जिसको आपके करियर को चार चांद लगा दिया जाएगा in terms of your CV bullets, because I am Anurag and मेरे द्वारा दिया हुआ ये दस घंटे का course, it can work wonders for you. अगर ऐसा होगा, you will not believe there will be far more number of people who will come on board and enroll for the course. But then once they complete with the course, they will say कि भाई मेरा प्लेसमेंट्स क्या है? मैं बोलूँगा प्लेसमेंट्स तो हाँ मैं बोला तो था बट एक्चुअली नहीं होता, चलो मैं आपको थोड़ा प्लेसमेंट सपोर्ट देता हूँ, आपको एक इंटर्नशिप दिला देता हूँ। बोला इंटर्नशिप तो मैं खुद ही खोज लूँगा, आपकी तो बात थी कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में आप मेरे को जॉब दिलाओगे। That is where if you make a false promise, वो कहीं ना कहीं बबल जब फटता है then उसमें से कुछ लोग तो चुपचाप घर जाके रो के सो जाते हैं, कुछ लोग बोलते हैं नहीं भाई ऐसा नहीं चलेगा, मुझे मेरा पैसा रिफंड चाहिए, मैंने लोन लेके तुम्हारा ये कोर्स खरीदा था, मेरे को आउटकम क्यों नहीं मिला। एंड इसके वजह से ही हम कोई भी प्रॉमिस नहीं करता। मैं बोलता हूँ मेरा कोर्स अच्छा है, आपको कोर्स पढ़िए, उसको प्रैक्टिस करिए, स्किल्स लेके आइए, कैसे इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में इंटरव्यूज अरेंज हो सकते हैं वो भी मैं आपको ज्ञान दे सकता हूँ, बट मैं आपको ना कोई इंटरव्यू अरेंज करके दूंगा ना इंटरव्यू आपका कन्वर्ट करवा के दूंगा। That will be something which is completely on you.
That will be ethical selling. अगर मैं ऐसा करके पचास हज़ार रुपये पे लेता हूँ, that is ethics. कि अगर मैं कोहर्ट बेस्ड लर्निंग करवा रहा हूँ, लोगों को बोल रहा हूँ कि अच्छा मैं सिर्फ पंद्रह लोग को एक साथ पढ़ाऊंगा, that is also fine. But the point is कि अगर मैं बोलता हूँ नहीं पचास हज़ार रुपये दे के आप मेरा Financial Modeling का कोर्स करिए एंड आपको उसके बाद top investment bankers in the country they are going to interview you and make you part of their team, वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगा। सो एडुकेशन एक इतना पवित्र चीज़ है, उसमें एथिक्स टॉप एंड आना चाहिए। यहाँ पे तो एक्चुअली एथिक्स कम आता है, पता नहीं क्या चक्कर है कि, और मतलब पब्लिक को भी ऐसा है। मैं पहले कभी रिज्यूमे बनाता था आज से पंद्रह साल पहले एज अ फ्रीलांसर, जो कंपनी के लिए मैं काम करता था वो मेरे को डेढ़ सौ रुपया देता था जीरो टू वन ईयर्स के, एंड वन टू थ्री ईयर्स के साढ़े तीन सौ रुपया देता था बनाने के रेज्यूमे। जब मैं पैकेज देखा वेबसाइट में कितना रुपए में बेचता है, तो जीरो टू वन ईयर्स को ही वो ढाई हज़ार तीन हज़ार में बेचता है, and one two three years को साढ़े चार पाँच हज़ार रुपये बेचता था उस समय पंद्रह साल पहले। What was the promise? The promise was कि आपका रेज्यूमे टॉप एंड एक्सपर्ट बनाएगा, अनलिमिटेड रिविजन्स आप उसमें करवा सकते हो, एंड then वो रेज्यूमे भेजा जाएगा इंडिया के top end H Rs and placement agencies को, और उससे आपका जॉब लगने का चांस ऑलमोस्ट सर्टेन है। प्रॉब्लम वहाँ आता था कि इतना हाई फाई चीज बेच दिया, इतना महंगा बेच दिया। अब मैं किसी को बोलूँ कि अच्छा मैं आपके लिए अच्छा रेज्यूमे बना रहा हूँ डेढ़ सौ रुपये में, साढ़े तीन सौ रुपये में, चलिए डबल कर दीजिए मार्केटिंग कॉस्ट को इंक्लूड करके हज़ार रुपये कर दीजिए, उसको उतना चुभेगा नहीं। बट वहीं मैं उससे अगर क्योंकि पाँच हज़ार रुपया ले आऊँ तो एक्सपेक्टेशंस भी उतने हाई हो गई हैं, एंड जब वो फुलफिल नहीं हो रहा because anyways expectation setting was wrong, तो from that perspective there the challenge comes. तो बहुत बार ऐसा होता था, गाली पड़ता था, लोग बोलते थे आपकी सेल्स टीम तो बोले थे कि ये सीवी अनलिमिटेड रिविजन होगा। मतलब भाई एक बार दो बार नहीं, हम पूरा पैसा दिए हैं, पूरा पैसा आपसे वसूलेंगे। एंड फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब जॉब नहीं लगता था, अब उन्होंने वो क्या करते थे, वो सात सौ आठ सौ एच आर फर्म्स को एक साथ आपका सीवी भेज देते थे। तुक्का भिड़ गया तो भिड़ गया, नहीं भिड़ा तो नहीं भिड़ा, वो तो गारंटी तो कुछ लिया नहीं है। जैसे कि we will give you fast track access to a lot more placement resources, उन्होंने आपको दिया। अब वो नहीं होता था तो वो फिर रेज्यूमे पे आता था बात, because resume का केस आइटम ओपन रहता था और मेरे ऊपर वो गाज गिरता था। So what I am trying to tell you is कि that is how the world of mis selling will work. If you have missold something, be prepared for the consequences of that. आप रिप्रेजेंटेटिव सेलिंग करो कि भाई this is exactly what I am selling, लोगों को अंडर प्रॉमिस करके ओवर डिलीवर करो rather than over promising and then under delivering. Otherwise अच्छा खासा सेट किया हुआ बिजनेस है, जैसा आज Vivek Bindra जी का है, वो क्वेश्चन मार्क में आ गया है। तो what are your views on this? Let's hear in the comments.